बहुत सारी चीजें आपको पता हैं, चल रही हैं, उनमें किन ताक्तों का हाथ है, किन का नहीं है, वो जग जाहिर है, उनमें कोई बताने वाली बाते नहीं है, ठीक है? कितने सारे हमारे जो टीचर्स हैं, उनको पोच किया गया, कितने सारे टीचर्स जब वो यहाँ पे थे, उनको पोच करने की कुशिश करी गई, जितने भी टीचर्स आपके रिस्पेक्टिव बैचीज में अलग अलग बैचीज में पढ़ा रहे हैं, उन सब को पोच करने की हर एक को अलग अलग जगा पे बुला के, अलग अलग जगा पे मीटिंग्स करके, वो सबको पता है, यह बताने वाली बाते नहीं हैं। हाँ, सबको पता है, सबको पता है मैं इन बातों में ना जाके बातों में ना जाके आप अपने ड्रीम की तरफ ध्यान दीजिए आप अपने उपर फोकस रखें ठीक है, आप किसी भी टीचर से बात करेंगी वो यही जवाब देगा के हमें भी बोलाया गया था मैं अगर पर्सनली अपनी बात करूँ तो हमें भी बोलाया गया था भी बताएं कितने X आपकी सेलरी इंक्रीज करी जाए कितने X विचे X is in crores ठीक है, अडवांस दिया जाए ठीक है और जो नया वर्टिकल वो सो कॉल्ड बिल्ड अप कर रहे हैं नई कंपनी में उसमें रेविन्यू में कितना आपका शेर रखा जाए ठीक है बट इन सब चीजों का कोई मतलब नहीं है कोई मतलब नहीं है ठीक है PW सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के प्यार के उपर चल रहा है ध्यान उस पे रखें ध्यान सिर्फ और सिर्फ अपनी पढ़ाई के उपर रखें किसी भी परकार में कोई भी चीजों आपका ध्यान टायवर्ट नहीं होना चाहिए ठीक है कई ऐसे लोग हैं, आप कोई भी बात कर सकते हैं, जैसे आप हैं, मैं हूँ, हम सारे normal human beings हैं, we all are same, आप घर में खुश होते हैं, उदास होते हैं, किसी और तरह का कोई emotion show करते हैं, मान लिजे आप किसी दिन emotional हो जाएं, तो आपके घर में जितने भी members हैं, वो आपको चुप कर आएंगे, और आपको कहेंगे चुप हो जाएंगे, किसी एक particular सर के साथ हैं, क्या हुआ कि अपने घर में बैठे हुए हैं, ठीक हैं, और ऐसा लग रहा है कि वो emotional हो रहे हैं, उनकी घर में बैठे हुए, कैसे किसी ने उनकी video बना ली, कैसे बना ली यार, आप अपने घर मे emotional होते हैं, तो क्या आपके घर पे आपकी videos बनाई जाती हैं, मैं अपने घर पे emotional होता हैं, तो क्या मेरी videos बनाई जाती हैं, क्या अलग सर अपने घर पे emotional होते हैं, तो क्या उनकी videos बनाई जाती हैं, नहीं बनाई जाती हैं, वो कैसे किसी ने किसी टीचर के घर पे बैठे और वे एक video बना ली उसके बाद कैसे उसके उपर एक sad song का तून सी लगा के उसको YouTube पे एक Channel पे डाल दिया गया कैसे हो वो कैसे हो सकता है क्या आपके साथ ऐसा हो सकता है क्या मेरे सात हो सकता है क्या अलग स्रकों पिछले इतने सालों में क्या कसर कभी emotional नहीं हूए होंगे है नहीं ठीक है हमारे पास बच्चों का अथा प्यार काफी है काफी है हमारे सर्वाइव करने के लिए हमारे रहने के लिए ठीक है बहुत है एंपल अमाउंट आफ आई वोड़ से इट से गुड़ मिक्चर ऑफ मनी और प्यार जिसमें प्यार का डेफिनेटली बहुत बड़ा रोल है जिस तरह का ट्रीटमेंट अलग सर को देखना पड़ा पिछले कुछ दिलों में यह सोच से परे हैं सोच से परे हैं कोई एक टीचर करे कि सर हमारे पास तो दाल रोती खाने के भी पता नहीं मेरे पास पैसे हैं के नहीं है को धूं करोडों रुपे का वैलेंस आपके पास जिसमें चक्रोडों रुपे का ट्रांशेक्शन हुआ है पिछले एक महीने में आपके बैंक में ठीक है we have that proof with us- we आपके अकाउंट में 10 रुपे भी किसी के अकाउंट में डाले जाते हैं, चाहे वो UPI से डाले जाएं, NEFT से डाले जाएं, तो एक उसका transaction ID होता है, जिसमें ये बता जलता है कि किसने पैसे डाले हैं, किस को डाले हैं, ठीक है, और amount तो obviously आता ही है, वो हमारे पास हैं सर, क्या बता दें बच्चों को, बता दें क्या, अलग सर, जो आपके साथ हर सुख तुख में खड़े रहे, आपके साथ भी और हमारे साथ भी, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है, कि आपके साथ थे और हमारे साथ नहीं थे, ठीक है, तो खड़े रहे, आज उनक बिल्कुल भी सही नहीं, आपको जाना था, आप जा सकते हैं, दरवाजे तो किसी ने बंद नहीं किये हुए थे, ठीक है, आपकी जब हमसे भी मीटिंग हुई थी, तो आपने क्या बात बोली थी, हमने जब बोला कि आप जब छोड़ के जाएंगे, तो क्या बात बोलेंगे क्या बात बोलेंगे, तब आपने यही बोला था ना, हम बोलेंगे P.W. बहुत बड़ा हो गया है, P.W. के वर्टिकल्स बहुत जादा खुल गए हैं, ठीक है, तो मैंने कहा था, बच्चे विश्वास नहीं करेंगे इन बातों पे, और आज वही होता हुआ नजर आ रहा है पैसों के बिना पे बनाई गई ये इमारत डहती हुई नजर आ रही है, क्या नहीं मिला असर इस कंपनी से, क्या नहीं मिला आपको इस कंपनी से, पैसा, अथा प्यार, पावर, क्या नहीं मिला, परतीक सर, अलग सर, हर सुख दुख में, आपके मेरे हमेशा खड़े रहे, एक आवाज पे, एक मैसेज पे, एक कॉल पे, ऐसा नहीं करना चाहिए जजर आपको, ऐसी चीज़ें आपको शोबा नहीं देती हैं, बच्चों की नजर में, जो ग्राफ आपका गिरता हुआ दि डिजर्व नहीं करते जिजर्व, बट शायद पैसों की चका चौन इतनी थी, जो बैंक बैलेंस में अभी नजर आ रही है, करोडों, करोड नहीं है जर्वो, करोडों हैं, आप चाहते हैं, कि क्या हम उनको पब्लिक डोमेन में डालें, आप बताएंगे तो हम डाल देंगे transaction details, किस date की थी, इस company में रहते हुए, आपने उनसे advance लिया है, और काफे दिन पहले से advance लिया हुआ है, पता है ना सर आपको, लोग कहते हैं, कि हमारे पास डाल रूटी खाने के पैसे नहीं है, करोडों रुपे का bank balance होने के बावजूद भी, क्या आपके पास डाल रूटी खाने के लिए balance नहीं है, ऐसी कौन सी डाल रूटी खाते हैं सराप, क्या आप बताएंगे, सोचा नहीं था, कि ये चीज़ें कभी आपको बोलनी पड़ेंगे, क्या पैसा वाके प्यार से भी ज़्यादा important है क्या, जब आपसे बोली गई हैं बातें, कि बच्चे, ये सब जो आप imaginary reasons बना रहे हैं, वर्टिकल जादा होने कारण, neat और जेए पर ध्यान नहीं है, ठीके, जो imaginary हैं आपके, इनको नहीं मानेंगे, तो आपने इसी कंदे पे हाथ रखके बोला था, घवरामत हमारे पीछे कंपनी है, इतने YouTube चैनल्स बनाएंगे, इतना perception क्रिएट करेंगे, क्योंकि चैनल्स हमारे हैं, YouTube को कैसे manipulate करना है, पूरी कंपनी है ना, इसी कंदे पे हाथ रखके बोला था ना सर आपने, कुछ नही इंगरवाईजर वो कंपनी है, और इतना पैसों का नशा, तहीं नहीं होता, आपको जाना था, आप जा सकते जिजर, किसी ने नहीं रोका था, रोका था, तो ethical grounds पे रोका था, जब मैंने आपसे पूछा, यह सब करने के क्या ज़रूरत आ पड़ी, तो आपने मुझे एक जवाब दिया था, इस batch में इतने वच्चे हैं, और हमारी salary यह है, और कोई incident ने डिसकस किया था, पैसा, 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 सर, यह बाते हैं, कैसे बूल गए सर अब, इसी company ने मनाया है आपको, इसी company ने, आज से, जब PW में आये थे, उससे काफी साल पहले से, आप पढ़ा रहे हैं, कितनी company के owner है, सर, जो past में आपके साथ रहे हैं, और आपके लिए, चार-चार लाइने भी, आपकी तारीफ में बोली हो, है कोई 2014 के recording, है कोई 2016 के recording, 17 के recording, 18 के recording, नहीं है न सर, शायद अलग सर से यही गलती हो गई, शायद यही गलती हो गई, बढ़ याद रखेगा, तुम्हें एक अलग पांड़े लेके जाओगे, वो हजार अलग पांड़े खड़ा कर देगा, सब परदा फाश हो चुका है, कि यह संकल्प नहीं, साजिश है, यह हमारे बच्चों का, पिछले जो 40-45 इन बचे हैं, उनका फ्यूचर खराब करने का, उनका ड्रीम उनसे दूर ले जाने की, यह साजिश है, आप कह रहे थे के, अब में हम किसी दे बीख मांग के अब बनवा लेंगे, जो कंपनी, आपके लिए सैंक्डो यूट्यूब के चैनल्स खोल रही है, जो कंपनी सैंक्डो यूट्यूब के क्रिएटर को मेल बेज रही है, जो पब्लिक डोमेन में आ चुके हैं कि आप हमारे साथ कॉलाब्रेट कर लें ठीक है यह तो पब्लिक डोमेन में है सर कब तक जूट बोलोगे कब तक छुपाओगे उन पैसों को आपकी अगर इच्छा है तो मैं विद्धा नेम आफ दे टीचर क्या वो ट्रांजेक्शन डेटेल बता दूँ क्या सबको इन बच्चों को बता दूँ अगर आप मुझे इजाज़त देंगे तो मैं बता दूँ डेट्स भी याद है सर मुझे ट्रांजेक्शन की एक यह यह देट थी न वो और एक लौन से पहले की डेट यह है न जो अडवांस आ रहा है देरे देरे बताएं सर जूठे एलिगेशन के बिना पे जो आप इमारत खड़ी करने की कुशिश कर रहे थे वो डै गई है सर आपने सूचा कि आप यूट्यूब को इलिमिनेट कर लोगे आप बच्चों के परसेप्शन को इलिमिनेट कर लोगे आप बच्चों के प्यार को इलिमिनेट नहीं कर सकते सोचा नहीं था जितने आपके अकाउंट में पैसे हैं न भी उनको काउंट करने के लिए भी कि कितना बड़ा नंबर लिखा हुआ है मिरको ऐसे देखना पड़ा डैश जीरो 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 पता नहीं कितने जीरो थे वो जो पैसे दिख रहे हैं उसका 95% से जादा हिस्सा पिछले एक से डेड़ मीने के अंदर ट्रांजेक्ट हो है सर आपके अकाउंट में किसी एक कमपनी दोवारा मैं फिर आपसे एक ही कुशन पूछन पूछना चाहता हूं क्या वो ट्रांजेक्शन डेटेल्स हमारे इन प्यारे बच्चों को बता दी जाएंगा आप एक अभी वीडियो आया था आपका जिसमें आप emotional हो गएते हैं और वो recorded वीडियो था सर आपने उसके शुरू में बोला कि हम सारे allegations का answer देंगे और वो recorded वीडियो में कुछ हुआ तो है नहीं सर आपने किसी allegation का answer नहीं दिया और as a human being we all go through a sea of emotions बड़ कभी हम वो वीडियो पे लेके थोड़ा आते हैं सर अलग सर का देखा कभी आपने उनने अपने emotions को सब के सामने रखा नहीं रखा ना हमें देखा कभी नहीं रखा ना आज भी आपको जबाब दे रहे हैं तो प्यार से दे रहे हैं सच को बताने के लिए ड्रामा करने की जुरत नहीं होती सर जूट को imprint करने के लिए सामदावदंडवेद लगाना पड़ता है जो आप लगाने की कोशिश कर रहे हैं तो ये संकल्प नहीं साजिश है और मेरी आप से हाथ जूड के विनती है कि कभी अपनी लाइफ में सत्यमेव जैते को यूज मत करियेगा क्योंकि आपने सबसे जूट बोला P.W. से भी और बच्चों से भी और ये आप भी जानते हैं आपका bank balance बता रहा है वो transactions जो पिछले एक ड़़ मीने में होई हैं वो बता रही हैं ये company में रहते होगे अब ये मत कहिएगा ओहू मेरे account में करोडों रुपे बड़े होए थे मुझे तो पता ही नहीं था ये मत कहिएगा account बंद भी करवा देंगे न सर तो उसके साथ आपका आधार लिंक था आपका नाम लिंक था आपका फोन लिंक था सारी details वाहर आजाएंगी सर जितनी मर्जी planning कर लें जूट कभी सच नहीं हो सकता हूँ और किसी बच्चे का अगर result का नुक्सान हुआ न तो फिर पूरा साल पूरे पिछले दो साल से जो हम पढ़ा रहे हैं इनके result के लिए ही पढ़ा रहे हैं आपको ये करने से पहले एक बार उन बच्चों के बारे में भी सोचना चाहिए था इस साल नीट का result आया था न बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जिनका कहना था कि अगर एक nominal amount of fee नहीं होता PW का तो शायद हम हमारा selection नहीं हो पाता उन बच्चों का भी खेयाल नहीं आया था आपको नहीं आया एक बार भी खेयाल कि करोडों रुपे के सामने वो सारे बच्चे दूमी लोग है सर जे एडवांस में आपकी बार result आया था एक बच्चे ने बूला था मैंने घर की बक्री बेच के जो है वो 4000 रुपे फीज दी थी भूल गे सर आप उन 100 अरे बच्चों को नेट में एक बच्चा आया था उसके घर की वीडियो थी उसके हालाद भूल गे सर आप कैसे भूल गे सर कैसा विजेन अलाइनमेंट है सर ये क्या बोला था आपने मेरे को कि हमने 20 ओं कंपनी के CEO से बात करी है ना तो अगर हमने ये कंपनी चुनी है तो अविसली अडवांस भी दे रही है और सेलरी भी कई गुना बढ़ा रही है और क्या हाँ इतना रेवन्यू होगा रेवन्यू में क्या बात कर रहे थे कोर्स भी केंगे किताबे भी केंगी टेस्स सीरीज भी केंगी उसमें जो रेवन्यू होगा उसमें से आपका हिस्सा होगा हमारा हिस्सा हमारे पास है सर और वो बच्चों का प्यार है लास्ट में आपसे सिरफ एक सिंगल कुशन है क्या वो ट्रांजेक्शन डेटेल्स बच्चों को दे दी जाएंगा और बाकी बच्चे पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, पढ़ना जाधा इंपोर्टन्ट है, रिजल्ट जाधा इंपोर्टन्ट है